हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं PB Fintech इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट सब रिजल्ट्स में लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के रिजल्ट्स को डिस्कस करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में ninety five thousand one hundred thirty three point five lakh rupees का कंपनी का इनकम देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो एम्प्लॉय की cost and depreciation cost and अलग अलग कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर ninety six thousand eighty point sixty six lakh rupees का कंपनी का टोटल यहाँ पर नेट एक्सपेंस देखने को मिल जाता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ रही है वैसे वैसे कंपनी के जो एक्सपेंसेस है वो भी यहाँ पर थोड़ी बहुत बढ़ते हुए नजर आए हैं। बाकी यार इस कंपनी के losses की बात करें तो कंपनी की जो यहाँ पर losses है ना वो यहाँ पर अभी पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं। मतलब यहाँ पर इस क्वार्टर के अंदर कंपनी ने 934.42 लाख रुपीस का नेट नेट लॉस जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के losses में एक अच्छी गिरावट आ रही है, जो एक कंपनी को लेकर सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वो यहाँ पर से माइनस ज़ीरो पॉइंट टू रुपीज़ के देखने को मिल जाता है, जो भी क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की ईपीएस है वो यहाँ पर ख़राब होते हुए नज़र आ जाता है, कम होते हुए नज़र आ जाते हैं। मेरे हिसाब से तो देखो एक ही चीज़ बोलूँगा, PB Fintech इस कंपनी के शेयर में आप लोग इन्वेस्टेड हो तो आप लोगों को सलाह यही है कि यार इस कंपनी के शेयर में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड के साथ, और इस कंपनी के शेयर में आप लोग इन्वेस्टेड नहीं हो तो आप लोगों को यहाँ पर सलाह यही है कि अभी न्यू इन्वेस्टमेंट करने से पहले कंपनी के शेयर को यहाँ पर थोड़े और दिन थोड़े और टाइम तक यहाँ पर मार्केट में चलने दो, कैसा कंपनी का रिजल्ट आता है। ये ये जो losses कंपनी कर रही थी पहले कर रही थी उसको कंपनी ने losses को कंटिन्यू कम कर रही है या यहाँ पर अभी losses कम हुए हैं वापस से losses बढ़ जाएंगे, ऐसी कुछ हालत हो रही है। यार वो सारी चीज़ें पहले नोटिस कर लो और उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट करके चलना, ठीक है। तो ये था मेरा ओपिनियन। बाकी इस कंपनी की तरफ से रिजल्ट यहाँ पर अच्छे आए हैं, एक्सपेक्टेशन से अच्छे यहाँ पर कंपनी की तरफ से रिजल्ट आते हुए नजर आ जाते हैं, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.